नमस्कार, स्वागत है आप लोग का इस भिशेश सत्र में, जिसमें हम जो संग लोग सेवा आयोग द्वारा आयोजित सेविल सेवा प्रारंभिक परिक्षा थी, दस अक्टूबर को जिसको आयोजिन किया गया था, जो संपन्ध हुई दस अक्टूबर को, उसके प्रशनों का विशलेशन करेंगे, जो कोस्चन है उसको एनलाईज करेंगे, और मैं यहाँ पर आपसे विज्ञान और प्रध्यूई की खंड के जो प्रशन है, उनके विशे म और प्रध्यूई की से पूछे गया है, और इस बार अगर प्रशनों की प्रकृति को हम देखें, तो अनस्पेक्टेट तो कुछ भी नहीं है, प्रशनों का जो खेत्र होता है, जो एरिया होता है, जो रीजन होता है, वहीं से पूछे गया है प्रशन, और आप कभी इस बा रहे पर्यावरन का छेतर है यह बहुत महत्तूर छेतर हैं और यहां से आपको कुल प्रश्णों में से लभक सतर से 75% प्रसेंट प्रस्ण जो है वो 75% जो यह अपको इन ही खेतरों से प्राप्त होते हैं कुछ प्रस्ण जो है आप से जो जनरल awareness के हैं जो आपसे उम्मीद की जाती है कि इन चीजों पर आप देखें अपने आसपास उन चीजों पर थोड़ा सा विचार करें और पुल मिलाकर वही है कि आप कितने attentive हैं कितना जो है आप अपने आसपास की चीजों पर घौर करते हैं कितने उन पर कितना ध्यान देते हैं तो कुछ प्रशन ऐसे हैं और कुछ प्रशन जो है वो स्वास्त ये कृष्शी और परयावरण से जुड़े हुए सवाल आपसे पूछे गए हैं तो बहुत जादा समय ने लेते हैं सीधे हम प्रशनों पर ही आ जाते हैं और चर्चापनी युवा शुरू कर देते हैं यहाँ पर जो स्लाइड आपको दी गई है इसमें आपके जो question paper का set है उसको लिखा गया है और किस set में प्रशन का number क्या है इसको भी यहाँ पर दिया गया है जैसे जो प्रशन आपके सामने अभी है जो कि English और Hindi दोनों में लिखा हुआ है यह जो है वो अलागलक सेट में इस question का number क्या है इसको दिया गया है ताकि आप सरलता से इन प्रशनों को ढूंड सके और देख सके तो पहला प्रशन जो है वो निम्रकित में से किसका उपयोग प्राकृतिक मच्छर प्रतिकरशी तैयार करने में किया जाता है चार आप्सन Congress Grass, Elephant Grass, Lemon Grass और Nut Grass यह चार आप्सन आपके सामने है तो अगर हम Congress Grass के बारे में चर्चा करें एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं सारी बातों को अगर हम Congress Grass के बारे में चर्चा करें तो Congress Grass जो है वो मच्छर प्रतिकरशी तो कतई नहीं होती यह Congress Grass जो है वो है और Native मतलम मूलस्थान इस Grass का आप जानते होंगे कि जो American Tropic है वो है इसका मूलस्थान है मूलस्थानिया Native Places इसको आप कहते हैं इस Congress Grass का वो American Tropic है और इसको कई नामों से जाना जाता है जैसे कि इसको Santa Maria Grass भी कहते हैं अमेरिका में और इसकी सबसे बड़ी जो खासियत है जो सबसे बड़ा इसके साथ इशू है इस Congress Grass के साथ कि यह एक Invasive Species है Invasive Species शब्द आपने जो है वो शायद सुना हो इसके पले अगर Biodiversity आपने पढ़ी होगी तो आप निस्चित रूप से जानते होंगे आक्रमरकारी प्रजाती इस शब्द से आप परचित होंगे इसका सीधास्त मतलब होता है कि अगर कोई जैविक प्रजाती चाहे वो पौधा हो चाहे वो कोई जन्तू हो या कोई सूक्षमिजी हो कोई भी तो Invasive के concept को थोड़ा सा अगर हम उख समझें तो जादा बहतर हम चीज़ों को समझ पाएंगे जैसे मा लेते हैं कि यह एक जो है वो ecosystem है A और यह जो है एक ecosystem है B ठीके यह पारितंत्र है तो जाहरी सी बात है पारितंत्र आप जानते ही हैं कि जैविक और अजैविक घटकों से मिलकर बने होते हैं अजैविक घटकों में वो ही आपका air, water, soil, light यह सारी चीज़े आ जाती हैं Abiotic component जिसको आप कहते हैं और जैविक घटकों में यहाँ पर जो भी जन्तू, पउधे या सूक्ष्म जीव है, शैवाल वगरा वो सारे इसमें आ जाते हैं तो अगर इस ecosystem का कोई जीव, कोई भी Biotic component इस ecosystem में प्रविश कर जाए ठीक है तो दो इस्थितिया बनती हैं आम तोर पर हो सकता है कि प्रविश करने के बाद यह अपने आपको पूरी तरीके से समायोजित कर ले इस ecosystem में पूरी तरीके से adjust हो जाए ठीक है, लेकिन एक इस्थिति और बनती है अब क्योंकि यह इस ecosystem से यहाँ गया है पर्टिकुलर जो जीव है उससे परचित नहीं है इससे अपरचित है तो इसको विदेशी या एलियन कह देंगे जो कि अपरचित है जो हम नहीं जानते हैं अब यह alien species जो है या तो adjust कर जाएगी या फिर adjust नहीं कर पाएगी adjust नहीं कर पाने के भी दो भी कलब हो सकते हैं एक तो यह खुद ही खतम हो जाए adjust नहीं कर पाए और समाप्त हो जाए लेकिन दूसरा यह होता है कि यह जो है वो इस पारितंत्र के पारितंत्र भी के अन्य जीवों को नुकसान पहुँचाना शुरू कर दे इसको invasive species कहते हैं कई बार बहुत सारी प्रजातियां जो है invasive हो जाती है जैसे आपने कुस्त में पहले news में सुना हो गया का आस्ट्रेलिया में बहुत बड़ी संख्या में जो है वो उंटों को मारा गया तो आस्ट्रेलिया में उंट नहीं पाये जाते थे जब वहाँ पर ब्रिटिसर्स ने सको colonize किया आस्ट्रेलिया को तो वहाँ की जो कोईला और सोने की खाने थी उनसे सामान निकाल कर कोईला निकाल कर सोना निकाल कर या जो भी खनी जोर सामागिनिया थी उनको निकाल कर बंदरगाहों तक पहुँचाने के लिए वो मध्य एशिया से वहाँ पर उंट ले गए और वही पर छोड़ दिया बाद में train का development हो गया तो बंदरगाह train से जुड़ गए और उनको वही पर छोड़ दिया गए अब Australian ecosystem जो था वो उंटों से परचित नहीं है और ऐसे में उंटों की population को नियंतरित करने के लिए वहाँ पर कोई जो है वो चेक और बैलेंस नहीं है ecosystem आप जानते हैं चेक और बैलेंस पर काम करता है बड़ा सीधा सा बड़ा सरल सा example मैं हमेशा देता हूँ कि अगर हम बात करें हिरन की बड़ा मासूम सा जानवर होता हिरन लेकिन अगर उसकी आबादी को नियंतरित करने के लिए जंगल में शेर चीते वगरा न हो तो हिरन की आबादी इतनी बढ़ जाएगी कि हिरन शाकाहरी है वह पूरे जंगल को खा कर खतम कर देगा इतनी आबादी बढ़ जाएग उसकी वही आकरमरकारी बन जाएगा यही चीज उटों के साथ उस्टेलिया में हुई और फिर बड़ी संख्यामूं का संघार करना पड़ा तो प्रजातियां कई बार जो है एकोसिस्टम के अन्य जीवों के लिए खतरा बन जाती है जो विदेशी प्रजातियां होती है जो एलियन स्पेसीज होती है वो खतरा बन जाती है एकोसिस्टम के अन्य जीवों के लिए एकोसिस्टम के अबाइटी कंपोनेंट के लिए भी खतरा बन जाती है कैसे उसका इस्तेमाल कर रही है वाइटी कंपोनेंट का, जो पानी है, उनका उपभोग कैसा है, मिटी से खनीजों का उशोसन किस प्रकार से उप कर रही है, और हो सकता है कि जो अन्य पौधे हों, या जो अन्य जीव हों, उनको ऑक्सियन ठीक तरीके से न मिल पाए, पानी में घुली हुई माल दीजिए, य यह जो है एक invasive species की रूप में जानी जाती है, आकरमरकारी प्रजाती की रूप में जानी जाती है, बिशेश रूप से भारत में, और अफ्रीका के कुछ छेत्रों में, इसको एक invasive species की रूप में गिना जाता है, तो कुल मिलाकर कहने का ताथ पर यही है कि हमारी फसलों अगर रहे के लिए काफी ये खतरनाग घास है एक दूसरा मच्छर से अगर इसके रिलेशन को हम लोग देखे ना तो मच्छरों की यह शरण अस्थली है मच्छरों को यह शेल्टर देता है इसलिए इसको बड़ा ही मतंद मलेरिया एंडेवरी माना जाता है कि यह मलेरिया को प्रस् की ये घास से तो मच्छरों को नस्ट करने वाले विकल्प इसमें होई नहीं सकता वो तो अपने आपी खतम हो जाएगा और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स इसकी है जो कॉंग्रेस ग्रास है पशुओं में जो है यह तवचा संबंधी समस्याओं को जन देती है मनुष में कि ऐसी प्रजाती अपने जीन्स को ट्रांसफर कर दे फसलों में तो इस प्रभाव को कहते हैं एलेलोपैथिक प्रभाव तो इसका प्रभाव एलेलोपैथिक भी है मतलब यह जो है खास्तों पर टामाटर भिंडी इस तरीके के जो प्रजातियां है उनमें फलों की यह रहे मच्छरों के साथ जो इसका relation है तो मच्छरों के साथ इसका बड़ा ही प्यारा relation है बहुत ही प्रेम पूर्ण स्तंबंध इसका मच्छरों के साथ है तो यह तो होई नहीं सकता है यह तो गया ठीक है? अब अगली इसमें जो है वो और भी देखे elephant grass या जो elephant grass है इसके बारे में चर्चा करें elephant grass जो है वो इसको और भी कई नामों से जानते है elephant grass को nepear grass भी कहते है और यूगांडा घास भी कहते है elephant जो है वो यह है यह इस तरीके से दिखती है इसको nepear grass या यूगांडा घास के नाम से जाना जाता है तो अखुछ समस्थ तकते हैं कि यह native places का क्या होगा अफ्रीका होगा यह काफी फाइदे मंद है यह घास जो है उतनी जो है हमारे लिए नुकसान दायक नहीं है इसका प्रियोग एक खास चीज के लिए किया जाता है पेस्ट पुष पुल टेकनोलजी पेस्ट मैनेजमेंट में मतलब फसलों पर लगने वाले जो कीडे वगरह हैं उनको मैनेज करने में इसका बड़ा इस्तेमाल होता है पेस्ट और पुल टेकनोलजी मेरे खाल साब थोड़ा बहुत परचीत होंगे मैं आपको थोड़ा सा आइडिया देता हूँ पेस्ट पुल और जो टेकनोलजी है इसका इसमें क्या करते हैं कि जिसे एक कतार जो हमने जो आर बाजरा या इस तरीके की कोई फसल लगा दी जिनमें जो तनों को छेद करने वाले जो कीड़े होते हैं बहुत जादा लगते हैं तो एक कतार यह लगा दी एक कतार यहां पर लगा दी ठीके एक कतार यहां पर लगा दी यह हमारी मेन फसल की कतार है ठीके अब बीच में किसी ऐसे घास की या ऐसे जो है वो वनस्पती की कतार लगा देते हैं हम लोग जो पेस्ट को जो है वो पुश करता है अपनी सुगंध के माध्यम से अपने एंजाइमों के माध्यम से यह पेस्ट को जो है धकेलता है पेस्ट इसके नजदीक नहीं आना चाहते और साथी साथ क्या करते हैं चारों तरफ हम इस तरीके का जो हमारा अभी अभी जिसके बारे में बात कर रहे थे जो हमारी elephant grass है इसका जो है वो आवरण लगा देते हैं अब ये elephant grass जो है वो pest को खीचती है ये pest को pull करती है और यह वनस्पती pest को push करती है तो हमारी ये फसल जो है बज़ जाती है इसी को push-pull technology कहते हैं ठीक है तो कृषी में बड़ा उपयोगी elephant grass जो है हमारे लिए काफी उपयोगी हो जाती है खास तोर पर अफ्रीकी छेत्रों में इसका इस्तेमाल जो है यहाँ पर बड़े पैमानबर किया जाता है push-or-pull technology जो pest management की technology है इस तंदर में इसका प्रयोग किया जाता है इसका प्रयोग कई बार जो है कुछ दवाओं अगरे के लिए भी करते हैं तो इसका कोई बहुत जादा हमारे पास जो है वो नुकसान नहीं है लेकिन मच्चरों के साथ इसका मच्चर भगाती नहीं है आप देखे रहे हैं कि यह पूल कर रही है यह कीडों को खीच रही है तो मच्चर भगाने का काम इससे भी नहीं होगा तो यह भी हमारे पास से गया इसको भी अटा दिया इसको भी अटा दिया अब इसके पहले हम लेमन घास पर चर्चा करें क्यों हम लोग नट घास को भी देख ले नट घास तो से आप सभी परचित होंगे मेरे ख्याल से नट घास को आप सब लोग जानते होंगे नट घास जो होती है इसको कहा जाता है मोथा नाम सुना होगा इसका आपनी नगर मूथा या मूथा नाम से इसको जानते हैं मेरे ख्याल से उत्तर भारती तो सभी इससे परचित होंगे और इस मूथा को कहते हैं www यहाँ पर www का मतलब है Words Worst Read दुनिया का सबसे worst सबसे खराब जो है वो खरपतवार अगर कोई है तो यह अधिकांश खरपतवार नाशियों का असर इस पर नहीं होता ठीक है और यह 90 से अधिक देशों में 50 से जादा फसलों की बरबादी के लिए उतर दाई है ठीक है यह लेकिन इसके बड़े जो है औशद ही गुण भी है चाइना वगरे में जड़ी बूटी में इसका प्रयोग खूब होता है हमारे हाँ भी COVID वाले समय में खूब इसका प्रयोग किया गया तो एक अच्छा immunity booster है चाय के साथ इसको उबाल के पीना चाहिए लोगों ने पीया भी खूब क्योंकि immunity के लिए कर जादे ही चर्चा रही पिछले दो सालों में इसको चाय के साथ लोगों उबाल वाल कर पीया बाराल इसको याद रखे कि बहुत वर्स्ट चीज है खेतों के लिए जो है एक तरीके सिवाप कहले है कि मजदूरों को लगाना पड़ता है तो कुल में लागर agriculture की input cost बढ़ाने में इसका बड़ा यूगदान है मच्चरों के साथ इसका भी कुछ खास लेन दर नहीं तो ये भी out है तो बचा क्या है अगर इस सारी चीज़ आउट है तो बचा है लेमन ग्रास लेमन ग्रास के साथ खास बात क्या है कि इसमें ascorbic acid होता है जिसको vitamin C भी कर सकते हैं तो आप इसकी खुश्वू की वज़े से इसकी जो smell होती है वो निबू जैसी होती है इसलिए इसको लेमन ग्रास कहते है लेमन ग्रास काफी उपयोगी है मच्चरों को भगाने में यह एक तरीके से natural mosquito replant है इसको घरों अगरे में लोग गमलों अगरा में भी लगाते हैं इस लेमन ग्रास को और यह काफी कुशलता के साथ जो है वो आपके यहां से जो मच्चर हैं उनको भगा सकती है और यह भी एक अच्छी immunity booster है बढ़िया immunity booster के रूप में इसको जाना जाता है तो लेमन ग्रास जो है वो आपका आंसर होगा इसमें जो आपका ये प्रस्न है इसमें आपका आंसर लेमन ग्रास है आंसर C इस प्रस्न का उतर बाकी घासों पर खोड़ी बहुत चर्चा हमने की है आप थोड़ा invasive species को भी याद रखिएगा यहां से प्रस्न बन सकता है और www को तो जरूरी याद रखिएगा आप अपने खेतों की तरफ जाईएगा अगर आप लोग गाउं से जुड़े हुए है तो उधर आप जाएंगे तो आप पाएंगे कि यह www.q वहां पर होगा तो इसको याद रखिएगा नेक्स्ट सवाल पर चलते हैं घास से होते हुए पुना सयोजित वेक्टर वेक्सीन से संबंधित हाल के विकास के संदर में निमलिखित कथनों पर विचार कीजिए पहला कथन है इन वेक्सीनों के विकास में आनुवानसी की जिनरिंग का प्रियोग किया जाता है दूसरा जीवाणूं और विशाणूं का प्रियोग रोग वाहक या वेक्टर के रूप में किया जाता है options आपके सामने है उपर यू कत्रों में से कौन सा या से सही है यह सारे इधर भी देखना चाहे तो with reference to recent development regarding recombinant vector vaccines consider the following statements यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा रोग वाहक जो है वाहक है इसमें रोग सब क्यों जोड़ा मुझे नहीं पता है ठीक है वेक्टर जो है वो जो recombinant DNA technology है genetic engineering है उसका एक प्रमुख टूल है मैं इसके वाहक थोड़ा सापको जानकारी देता हूँ वेक्टर क्या होता है बहुत important टूल है वेक्टर और इसका प्रियोग जो है वो वेक्टर के लिए ही करना चाहिए इसका प्रियोग कभी भी जो है वो रोग वाहक के ऐसे किसी शब्द के संदर में इसको translate नहीं करना चाहिए तो हम इसके बारे में चर्चा करते हैं कि वेक्टर क्या है और फिर आपको recombinant जो vaccines से उसके बारे में बताता है तो इसमें देखते हैं vaccines तो मेरे खाल से आप उस-शब्द से परचित होंगे recombinant शब्द से भी मेरे खाल से परचित हूँ थोड़ा बहुत परचित है आपका करवा देता हूँ बहुत detail में तो नहीं आ पाएं क्योंकि recombinant DNA technology अपने आप में एक technology है, पूरा detail में तो इसके वाहक और process पूरा बताना पड़ेगा, लेकिन थोड़ा बहुत मैं आपको परिचेश से करवा देता हूँ, ताकि इससे जुड़े जो सवाल हैं, उसको आप समझ सकें, भविस में भी, देखें, vaccine जो है वो, इसको टीका कहते हैं, रोग प्रतिरक्षा, रोगों से बचाने के लिए इनका परियूक किया जाता है, medicine और vaccine में basic difference यही है, कि vaccine जो है वो, आपको रोग होने के पहले दी जाती, ताकि आपको रोग होना, और medicine जो है रोग होने के बाद दिया जाता है, तो वैक्सीन जो है वह साधन है जिसके माध्यम से किसी रोग कारक के संदर्व में शरीर को भविष्योन मुखी इसमृती दी जाती है एक futuristic memory जो है हमारे शरीर को दी जाती है ताकि भविश में कभी वह रोग कारक हमारे शरीर में आए तो हमारा सरीर उसको आसानी से पहचान ले vaccine वही होते हैं कुल मिला करे vaccine के बनाने के बहुत सारे तरीके और vaccines के बहुत सारे प्रकार भी है live attenuated vaccine होती है या जो है वो dead जो रोग कारक है उनका प्रियोग करके इसमें simple होता क्या है कि जो रोग कारक है जिससे रोग उत्पन हो रहा है उसको मार कर निष्क्री करकर आपके शरीर में प्रवेश करा दिया जाए ताकि वह रोग पैदा में कर सके लेकिन हमारा शरीर उससे परचीत हो जाए एक तरीका तो ये है दूसरा तरीका ये है कि पूरे के पूरे रोग कारक को प्रवेश न कराया जाए उसके किसी खास हिस्से को प्रवेश कराया जाए ठीके, जैसे हम बात करें अपने COVID-19 जो बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा अपना कहना तो ठीक नहीं है लेकिन फिर भी कर लेते जो COVID-19 वाला हमारा वाइरस है वाइरस के बारे मैं भी मैं थोड़ी चर्चा आपसे और भी करूँगा ठीके इसके किसी टुकडे को इसका जो स्पाइक होता है इसी स्पाइक ये प्रोटीन का बना हुआ होता है वाइरस से क्योंकि कई सारे सवाल है तो भी वाइरस के बारे मैं आपसे थोड़ी सरचा में करता हूँ तो आप ज्यादा बेतर और समझ पाएंगे बात को तो ये जो spike इसके बने हुए हैं ये जो भाले की तरह निकले हुए हैं इसी में एक टुकड़ा काट लिया जाता है ठीक है और उसको जो है वो जोड़ दिया जाता है किसी और वाइरस के साथ कोई ऐसा वाइरस जो हमारे सरीर में जाकर कोई बहुत गंभीर समस्या न पैदा करे तो यहाँ पर जो इसका टुकड़ा काटा गया है इससे हमारा सरीर इसको पहचानेगा भविश में कभी भी ये टुकड़ा हमारे सरीर में चला जाएगा हमारे सरीर में इसके लिए जो है वो एंटी बॉड़ी बन जाएंगे टुकड़ा आपने काटकर अलग कर लिया मल ये टुकड़ा आपने काटकर अलग कर लिया तो इसको आप कोशिका में प्रवेश कैसे कराएंगे ये आपने काट लिया कोशिका में डालेंगे कैसे इसको ऐसे टप से ऐसे दो नहीं सकता हमारे शरीर में इसको प्रवेश कैसे कराया जाए ताकि यह कोशिका तक पहुँचे और कोशिका इसके लिए अपने आपको तयार रखे इस संदर में हमको किसी ने किसी कैरियर की जरूर पड़ती है किसी ने किसी वाहक की जरूर पड़ती है और इसी वाहा के रूप में प्रयोग किया जाता है किसी वाइरस को या किसी बैक्टिरिया के जनेटिक मेटेरियल को ताकि वो हमारे शरीर तक आसानी से पहुँच जाए तो वाइरस का प्रयोग ऐसे तो खतरनाक होता है कोई भी वाइरस, वाइरस तो भूत होता है हमारे सरीर के बाहर वो मरा हुया है और सरीर में जाकर जिंदा हो जाता है तो हम किसी ऐसे वाइरस का चुनाओ करते हैं जो कि हमारे लिए सबसे कम नुक्सान पहुंचाने वाला हो और उसके साथ इसको जोड़ देता है तो क्योंकि इस टुकडे को एक जगा से काटा गया है और दूसरी जगा जोड़ा गया है इसलिए करते हैं कि recombination किया गया फिर से जोड़ना उनर योगन उनर जोड़ना तो इसको क्योंकि फिर से जोड़ा जाता है अब हमारे शरीर में जाएगा, हमारा शरीर इसके किलाफ anti-bodys बनाएगा, और उसके किलाफ memory create की जाएगा हमारे शरीर में जो की सबसे जरूरी है, और उसके बाद जो है वो कभी भी यह वायरस हमारे सरी में प्रवेश करेगा तो हमारा सरीर इससे बहुत कुशलता पूरवक लड़े लेगा तो इसको शरीर में प्रवेश कराने के करम में कोशिका तक इसको पहुचाने के करम में हमको जरुरत पढ़ती है किसी वाहक की तो वाहक वह साधन होता है जिसके माध्यम से इस तुकडे को इस तुकडे को क्या कहते हैं हम लोग? इसको कहते हैं एंटीजन एंटीजन जो रोक कारक होता है उसके शरीर के किसी भी भाग को ले लिए उसको anti-gen कहते हैं क्योंकि इसका काम क्या होता है? Anti-body generator यह antibody generate करने वाला होता है हमारे शरीर में इसके खिलाफ antibody बनती है तो anti-gen सब यहीं से ले लिया गया है तो इस anti-gen को जो है वो शरीर में पहुचाने के लिए जिन साधनों का प्रियोग किया जाता है जिन साधनों में इसको जोडा जाता है वह जो है वो कहलाते हैं वाहक इनको जोड़ना दो वजहों से जरूरी है किसी वाहक में किसी vector में इनको जोड़ना दो वजहों से जरूरी है एक तो यह बहुत छोटा तुकड़ा है तो हो सकता है कि हमारे सरीर में इसके खिलाब कोई अनुकूरिया, कोई response पैदा ही न हो ये भी हो सकता है हमारे सरीर इसको नश्ट कर दे और कोई अनुकूरिया ही पैदा न हो इसलिए इसको किसी बड़े जो है वो molecule के साथ जोड़ना जरूरी होता है किसी बड़े अनु के साथ जोड़ना जरूरी होता है और अगर वह अनु replicate हो सके तो फिर मज़ा ही आ जाएगा क्योंकि जिसे virus है हमारी कोशी का मैं जाने बाद क्या करेंगा अपनी संख्या बढ़ाने लगेगा और उसी के साथ ये जुड़ा हुआ है तो इसकी भी संख्या बढ़ने लगेगी तो इसकी संख्या बढ़ेगी तो हमारे सरीर में जादस जादा ये फैलेगा और हमारा सरीर इससे जो है वो आसानी से परचित हो जाएगा अब आप यह मन सोजिए कि सबसे उपयुक्त होते हैं ऐसे मॉलिक्यूल जो अपने आपको रेप्लिकेट कर सके वाइरस ऐसा ही एक मॉलिक्यूल है ऐसा ही एक अनू है या बैक्टिरिया से लिया गया जो प्लाज्मिन नाम की एक सनचना होती है वह इस तरीके से होती है DNA ही होता है लेकिन बृत्ता कार DNA होता है यह भी जो है क्योंकि DNA है यह भी रेप्लिकेट होता है और जितनी बार यह रेप्लिकेट होगा उतनी बार जो है या इंटीजन भी उसके साथ रेप्लिकेट होगा इसकी संख्या बढ़ती जाएगी और हमारा सरीर इससे परचित होता जाएगा तो अगर इस प्रसंड को हम लोग देखें ठीक है तो वैक्सीन्स के विकास में आनुवांसिक इंजरिनिंग जाहिर से बात है जेनेटिक इंजरिनिंग का ही प्रियोग किया जाता है क्योंकि genetic material के साथ plasmid DNA है उसके साथ जोड़ना है virus के DNA या RNA के साथ इसको जोड़ना है तो अगर आप जो है वो genetic materials में कुछ hair pair कर रहे हैं तो आप genetic engineering है तो जाहिर इस बात है कि इसमें genetic engineering का प्रयोग किया जाता है genetic engineering की परिभाशा ही यही है जो ये आनुवांशिक engineering है की परिभाशा यही है कि मूलभूत आनुवांशिक पदार्थों DNA या RNA में संशोधन, परिवर्तन, हस्तक्षेप, इत्याद की प्रक्रिया को आनुवांशिक engineering करते हैं तो अगर आप जो है वो आनुवांशिक मूलभूत आनुवांशिक परदार्थ में DNA या RNA में कोई संशोधन कर रहे हैं कोई परिवर्तन कर रहे हैं कोई हस्तक्षेप कर रहे हैं तो इसी प्रक्रिया को genetic engineering कहते हैं और यहां पर निशित रूप से genetic engineering का परियोग किया जाता है क्योंकि वाइरस के जो है वो genetic material के साथ आपको अपने antibody generator antigen जिसको कहते हैं उसको जोड़ना पड़ेगा या फिर bacteria के genetic material DNA plasmid के साथ इसको जोड़ना पड़ेगा तो इसको हम genetic engineering ही कहेंगे क्योंकि यहां पर मुल्भूत आनुवांशिक पड़ार्थों में संसोधन परिवर्थन वोगरा किया जा रहा है दूसरा कोशिका में प्रवेश कराने के लिए क्योंकि छोटा सा molecule है तो आपको किसी ने किसी ऐसे साधन की ज़रूरत पड़ेगी जो कोशिका तक इसको ले जाए और उसका आकार कम सकम इतना बड़ा तो हो कि हमारे शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली उसके प्रती जो है रिस्पॉंस क्रियेट करे और साथी साथ अगर वो self-replicating हो तो फिर तो पूछना ही क्या है तो self-replication के लिए जो है वो virus से में अतर क्या हो सकता है बहुत तेजी से अपने आपको replicate करता है या bacteria के genetic material से में अतर क्या हो सकता है वो बहुत तेजी से replicate करता है तो यहाँ पर दोनों आपके जो हो कठास नहीं है एक और दो दोनों हो जाएगे तिसको यहां से आप रेक्षिएगा अगले प्रस्ण बढ़ाते हैं यह बड़ा मतलब ऐसा प्रस्ण है जिसको हम लोग 2016-17 सही बता रहे हैं कि इस तरीके के कोई प्रस्ण आप से जरूर पूछा जाएगा Mitochondrial DNA पर अंतता जो यह प्रस्ण आ गया तो इसके पारें ज़रा विचार करते हैं कोई भी हिंदी वाला पढ़ देता हूँ आनुमालशिक रोगों के संदर्ध में निमलखित कतनों पर विचार कीए पहला अंडों के अंतह पात्र इन विट्रो निशेचन से या तो पहले या बाद में शूत्र कणिका प्रतिस्थापन Mitochondrial Replacement चिकित साद्वारा सूत्र कणिका रोगों Mitochondrial Diseases को माता पिता से संतानों में जाने से रोका जा सकता है दूसरा है किसी संतान में सूत्र कणिका रोग Mitochondrial Diseases आनुमांसिक रूप से पूर्णतह माता से जाता है न कि पिता से ये एक statement है थोड़ी से बात करते हैं इस पर देखिए अगर हम DNA के बारे में बात करें Deoxyribonuclecacy ठीक है और DNA को अगर हम स्रोत के आधार पर मतलब DNA कोशिका में कहां कहां होता है अगर हम कोशिका में जाकर DNA को ढूणना सुरू करें तो DNA हमें कहां कहां मिलेगा ठीक है तो स्रोत के आधार पर अगर DNA को हम classify करेंगे तो इसको हम दो वर्गों में divide कर सकते हैं nuclear DNA थोड़ा बड़ा लिखता हूँ मतलब वह DNA जो की कोशिका के केंदरक में होता है मुख्य रूप से DNA ठीक है extra nuclear DNA में हम बात करते हैं तो आता है mitochondrial DNA जिसे आम तोर पर MT DNA कह देते हैं और Plastid DNA मतलब वह DNA जो की हरित लवक में पाया जाता है उस DNA को Plastid DNA कहते हैं अब मगर अपनी बात कर रहे हैं तो हम तो जन्तु है और जन्तु हों में यह तो होगा नहीं जन्तु में Plastid होता ही नहीं तो हमारे सरीर में गर देखेंगे तो mitochondria में मुक्ष रूप से जो DNA होगा किंद्रक में होगा ठीक है और इसकी एक छोटी सी मात्रा जो है वो mitochondria में भी होती है ठीक है अब MT DNA के बारे में अगर हम लोग थोड़ी से बात कर लें तो और बाते क्लियर हो जाएंगे मतलब mitochondrial DNA के बारे में बात करेंगर हम लोग तो mitochondrial DNA इतना चोटा होता है कि इसमें केवाँ 37 जीन होते हैं 37 जीन होते हैं और ये 37 जीन जो है वह कुल 13 प्रोटीनों के निर्मार से संबन्दित है मैं उम्मिद करा हूँ कि आप DNA के बारे में थोड़ा बहुत जानते होंगे DNA के बारे में डीटेल हैं पढ़ाने का ये platform नहीं है वो class नहीं हो सकता है मेरे काल सब इसको बात से परचित होंगे तो ये 37 जीन DNA के जो वह भाग जहां पर प्रोटीनों के code होते हैं उहीं को जीन कहते है तो टोटल 37 जीन होते हैं इसमें बहुत छोटा piece DNA का होता है और ये 13 प्रोटीनों के निर्मार से संबंधी थी और हम इस बात को जानते हैं कि DNA जो है वह genetic material है ये जो है genetic material है आनुवांशिक पदार्थ है मतलब वह हमारे शरीर की जो संरचना है और जो जैविक प्रक्रियाएं है मतलब पोशन, परिसंचरन, श्वसन, उत्सरजन इन सब के संदर में सूचनाओं को धार्ण करता है और यही सूचनाएं एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में ट्रांसफर होती है आनुवांशिकता इसी को तो कहते हैं इसलिए DNA को कहते हैं हम लोग आनुवांशिक माध्यम से ही एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में जाती है कि अगर मनुष्य की संतान है तो उसकी शारीरिक संदर्चना कैसी होगी यह information DNA के माध्यम से ही एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में जाती है यहाँ पर खास बात क्या है कि यह जो माइटो कॉन्ड्रिया वाला DNA ह इसका शारीरिक संदर्चना के निर्धारन में कोई रोल नहीं होता है आपके शरीर की संदर्चना कैसी होगी इसका निर्धारन किया जाता है उस DNA के द्वारा जो DNA केंदरक में होता है इसके द्वारा नहीं होता है तो यह बड़ी important बात यह है कि इसका शारीरिक संदर्चना के ने धरान में कोई रोल नहीं होता, इसकी कोई भूमिका नहीं होती, पहली बात. दूसरी बात, इसकी भूमिका होती किसमे है? तो आप जानते ही DNA क्या है? पावर हाउस आफ दसल, कोक्षिका में उर्जा उत्पादन करने काम इसके द्वारा किया जाता है. तो उर्जा उत्पादन की प्रक्रिया में जो एंजाइम्स लगते हैं, जो उत्प्रेरक बायो केटिलिस्ट लगते हैं, वह बनाये जाते हैं, वही होते हैं ये तेरा प्रोटीन, और वह बनाये जाते हैं इन ही जीनों के द्वारा. मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि अगर माइटो कॉंड्रेल डियन्ने में कोई समस्या आ जाए, तो कोशिका में उर्जा उत्पादन की प्रक्रिया जो है वो प्रभावित हो लिए. और जरा सोचिए, कोशिका किसी ऐसे अंग की है, जिसमें की माइटो कॉंड्रेल डियन्ने खराब है, जिस अंग को लगातार काम करना है. लगातार काम करना है तो ज़्यादा उड़ जाए जैसे वो लिवर की कोशी का है, रिदय की कोशी का है, ठीके, या मस्तिश्की की कोशी का है, फेफ़रों की है, मांसपेश्यों की है, किडिनी की है, ये अंग वाइटल ओर्गंस है जिनको लगातार काम करना है और जहरी से बा में माइटो कॉंड्रियल डियनने खराब होगा तो उसको इन अंगों से सम्मंधित गंभीर समस्याएं हो जाएंगी हार्ट ठीक तरीके से काम नहीं कर पाएगा लिवर ठीक तरीके से काम नहीं कर पाएगा किड्ने ठीक तरीके से काम नहीं कर पाएगी lungs ठीक तरीके इस काम नहीं कर पाएंगे muscles ठीक तरीके इस काम नहीं करेंगे brain में भी जो है problem होनी शुरू हो जाएगी तोंकि कोशिका को उड़ जा ही नहीं मिल रही है और extreme cases में multiple order failure हो जाएगा और आभी मर जाएगा ये condition ये problem आती है अगर mtdna में कोई खराबी हो तो मतलब जो व्यक्ति है उसका survival बहुत ही कठिन हो जाएगा तो mtdna के बारे पहली बात ये दो तिन बाते आप जान लिए कि इसका role क्या है ठीके इसका size वगरा क्या होता पहला तो ये समझ लिए अब दूसरी बात सुनिए ज़रा ये संतान में जाता कैसे है तो मेरे खहल से मैं ये मान के चलता हूँ कि आप जो है थोड़ा सा निशेचन से परचित होंगे मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ जैसे ये जो है वो माल लेते हैं कि ओम है बहुत छोटा साइज होता है स्पर्म है ठीक है एन का मतलब यहाँ पर जो है वो गुरुसूत्र की संख्या 23 गुरुसूत्र स्पर्म का साइज बहुत छोटा होता है और ये हमाल लेते हैं कि ओम है एन मतलब यहाँ पर एक गुरुसूत्र है यह Oum है हमारा मतलब यह माता की तरफ के वाली कोशिका है यह पीता की तरफ वाली कोशिका है यह दोनों जब आपस में मिलते हैं तिसी को हम निशेचन या फोटिलाजिसन कहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ का आप थोड़ा सा इस पर गार करिये ठीक है? आप इस बात से परचित हैं कि कुशिका के तीन मुख्य भाग होते हैं एक को करते हैं कुशिका जिल्ली जो ये बनी हुई है दूसरा जो है इसको और इसको इसको करते है कुशिका द्रब या साइटो प्लाजम और ये जो है वो है केंद्रक ठीक है? इसको केंद्रक कहते है कुशिका जिल्ली आप देखी रहे हैं तो कुशिका की ये तीन मुख्य भाग होते हैं और आप इस बात को जानते हैं कि ये जो साइटो प्लाजम है इसी का हिस्सा है माईटो कॉन्रिया कुशिका द्रब्य का मतलब क्या होता है? कुशिका जिल्ली के अंदर केंद्रक के अलावा जो कुछ भी है वह कुशिका द्रब्य है मतलब माईटो कॉन्रिया, लाइसोसोम, राइबोसोम, एंडोप्लाजमिक रेटी कूलम ये सारे ओर्गनल कुशिका द्रब्य का ही भाग होते हैं अब जब निशेचन होता है तो इसको जरा घौर से देखिएगा और इसलिए मैंने दोनों के कुशिका द्रब्य को अलाग-अलाग कलर से बनाया है एक को नीले रंग के डैस से बनाया है और एक जो है वो पिंक कलर के क्रोस से बनाया है ये वाला जो है वो माता की प्रजनक कोशिका कोशिका द्रब्य है वो पिता की प्रजनक कोशिका या जर्मसिल का साइटोप्लाज जो है अब निशेचन होगा जब निशेचन होता है तब बनता है जाइगोट और जाइगोट में पिता वाला केंद्रक, माता वाला केंद्रक दोनों आ जाते हैं तो N प्लस N 2N होगी लेकिन कोशी का ध्रव्य जो है वो केवल माता से आता है पिता से नहीं आता है क्योंकि वो इतना छोटा साइज होता है कोशी का ध्रव्य जैसी कोई चीज होती ही अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तुम कहना क्या चाह रहा हूं ज़र समझगेगा यह है केंद्रक ठीके इसमें 50% जो है वो माता प्लस 50% पीता का योगरान मतलब जो केंद्रक वाला dna है उसमें 50% माता से आता है 50% पीता से आता है N माता से आया N पीता से आया और यह है कोशिका द्रब्य 100% माता से आता है इसका मतलब क्या है कोशिका द्रब्य जो है 100% अगर माता से आ रहा है तो इसका मतलब की कोशिका द्रब्य के जो हिस्से हैं वो भी माता से आ रहा है माइटो कॉंड्रिया पूरी तरीके से माता से आ रहा है और अगर माइटो कॉंड्रिया माता से आ रहा है तो फिर माइटो कॉंड्रियल डिनने भी तो माता से ही आएगा कहने का तात पर ये है कि जो माइटो कॉंड्रियल डिनने होता है वो पूरी तरह से जो off-springs होती है जो स्तंताने होती है चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो mitochondrial day में पूरी तरीके से माता से प्राप्त होता है उस वे पिता का योगदान 0% का होता है क्योंकि इस तरीके से ये process चलता है और इसलिए मैंने इसको ऐसा बनाए दाकि आप इस बात को समस सके कि यहाँ पर तो N और N2N हो गया लेकिन यहाँ पर जो आप देख रहे हैं कि सिर्फ pink cross मैंने लगाए है यह निला वाला डाइस लगाया ही नहीं है अगर पूरा का पूरा सकते हैं कि यह वाला तो सही है अभी इतने पर रुखते हैं कि यह वाला तो सही है इसमें तो कोई संशे की गुंजाईशी नहीं है और इससे हमको पता चलता है कि हमारे पास अब आप्सन जो है यह बच रहा है और यह बच रहा है यह वाला तो गया ये वाला भी गया है अब इन दोनों में से हमको चुनना है कि हमारा आंसर क्या होगा आप हमको देखना क्या पहला वाला भी सही है देखें जरा देखें टेकनोलोजिकल डीटेल बहुत ज़ादा हो जाएगी इसलिए बहुत डीटेल में नहीं जाओंगा मैं देखें फिर भी थोड़ा बहुत आपको आइडिया देता हूँ माइटोकॉंड्रियल डीएन्ने का दोश माइटोकॉंड्रियल डीएन्ने से उत्पन होने वाली समस्या को दूर करने का उपाय क्या है माल लिए कि एक है मिस्टर एक्स और एक है मिसेज एक्स ठीक है? और Mrs. X में जो Mitochondrial DNA है वह defected है हमको पहले सही परपाई ये बात तह है कि जो बच्चे होंगे उनमें Mitochondrial DNA से सम्मादिस समस्याएं होंगी और वो सारी बाते जो भी की, उन उन अंगों से related problem होगी, मतलब उसका जीवन जो है, वो कोई बहुत अच्छा नहीं होगा अब ये चाहते हैं कि इनका बच्चा, ये दोनों चाहते हैं कि इनका जो बच्चा है उसमें ये समस्याँ ना होने पाए तो ये क्या करेंगे? सीधा सा इशू है कि Mitochondria इनका जाने ही मत दीजी है ना? Mitochondrial DNA Replacement Therapy ठीक है? अब इनको करनी पड़ेगी क्या? अगर ये ऐसे हैं इनको करनी पड़ेगी Mitochondrial DNA Replacement Therapy या Mitochondrial Replacement Therapy DNA हटाकर भी वही मुद्दा आएगा कैसे कर सकते है Replacement ये? Replacement के दो तरीके हैं एक है Mitochondrial Spindle Transfer Therapy और दूसरा है Pro Nuclear Transfer ठीक है? ये दो तरेपीज है थोड़ा सा आइडिया मैं देता हूँ कि Mitochondrial Spindle Transfer को थोड़ा साब समझेए कि क्या होता है इस तरीके से आप देखिए ठीक है? ये जो है वो मदर है जिनके जिनमें जो है वो Mitochondria में खराबी है इनके जो Mitochondria है वह जो है वो खराब है और ये जो है एक ऐसी महिला है जिनका Mitochondria जो है ठीक है Mitochondria DNA ठीक है इनसे ओम लिया गया इनसे भी ओम लिया गया इनसे एग लिया गया इनकी प्रजना कोशी का जर्मसल गैमीट इनसे भी इनका जो है गैमीट लिया गया ठीक है? ये हल्दी है इनमें खराबी है आप क्या करें? इस वाले ओम से केंद्रक निकाल लिजिए बाकी फेंग दीजिए जहां पर Mitochondria पूरा material ही फेंग दीजिए जरूरत ही नहीं केंद्रक निकाल लिजिए ठीक है? और यहां से क्या कीजिए? यहां से भी केंद्रक निकाल कर फेंग दीजिए एनवेलप ले लिजिए यहां यहां पर क्या किया ? बैइ टो किया गया है जिनके साइटोप्लास्मे स्वस्थ। मैटोकॉंडcción्रिया थे उनके साइटोप्लास्मे इस केंद्रक को यहां पर प्रवेश करा दिजिए उसके बाद निशेचन करा दिजिए तर Evans के पहले हो रहा है है, यह प्रक्रिया जो है वो, निशेचन के पहले हो रही है, कि हमने महिला का कोम ले लिया, एग ले लिया, मतलब, उस महिला का, मिसेज एक्स का, जिनके Mitochondrium DNA में खराब ही थी, उसको ले लिया हमने, उसके केंद्रक निकाल लिया, ठीके, सैधान्तिक पक समझीए, यह नहीं कि आप सोचना सुरू के केंद्रक निकालते कैसे होंगे वो आपकी जिम्मेदारी नहीं है, जिनको करनाओं कर लेंगे आप सैधान्तिक पक को समझीए जिसमें जो है माइटो कॉंडिया खराब है, उससे केंद्रक निकाल लिया जिससे जो है माइटो कॉंडिया खराब है, उसका भी केंद्रक निकाल लिया इस वाले केंद्रक को इस वाले एनवेलप में डाल दिया और फिर Mr. X के इस्पर्म से इसको fertilize करा दिया in vitro के अंदर परकनली के अंदर या आपकर सकते हैं पात्र के अंदर निशेचन करा दिया ये निशेचन के पहले transfer किया गया है ये है एग के अस्तर पर प्रजनक कूशिका के अस्तर पर gamit के अस्तर पर transfer किया गया है लेकिन यहाँ थोड़ी problem आती है ये जब transfer किया जाता है न तो इसके साथ जो है वो 2-4 mitochondria भी चले ही जाते हैं इसमें थोड़ी सी दिक्कत है कि जब इस केंदर को transfer करते हैं तो mitochondria हजारों की संख्या में होते हैं तो यहाँ पर 2-4-10 mitochondria जो है वो transfer हो ही जाते हैं तो थोड़ी बहुत problem यहाँ पर भी बची रह जाती है इसलिए दूसरा है pro nuclear transfer देखें ज़रा उसके लिए मुझे अच्छे खुद बनाना पड़ेगा pro nuclear transfer निशेचन के बाद होता है देखिए Mrs. X यहाँ पर D लिख दाना और D का मतलब defective है concept को हमको समझना है donor egg donor जाई इसी बात है egg donor यहाँ पर H लिख देता हूँ मतलब healthy है ठीक है यहाँ से हमने लिया यहाँ पर मैं tick लगा दे रहा हूँ healthy वाला है ठीक है यहाँ से ओम लिया यह खराब वाला है ठीक है अब इन दोनों eggs को जो आपने donor से correct वाला लिया है और यह जो है वो mitochondria खराब वाला लिया है इन दोनों eggs को हम जाहर से बात है कि इन विट्रों के अंदर ही Mr. X जो father होंगे उनके sperm से निशेचित कर देंगे जो father होंगे उनी के sperm से दोनों को निशेचित किया जाएगा विट्रों के अंदर ही जाहरी से बात है अब दोनों ये निशेचित हो गए दोनों का जो ही निशेचन हो गया दोनों का ही fertilization जो है वो हमने करवा दिया ठीक है अब इसको आगे डेवलप करेंगे पेट्री डिश के अंदर ही आगे डेवलप करेंगे ये ओम का निउकलियस है ये खराब वाला माइटो कॉंट्रिया है और ये जो है वो स्परम का निउकलियस है इसके पहले कि ये दोनों निउकलियस पूरी तरीके से फ्यूज करके 2N वाला निउकलियस बना ले जहां समझिएगा इसके पहले कि ये दोनों फ्यूज हो जाए और 2N बन जाए निउकलियस जो है कंप्लीट हो जाए इस कंडिक्शन को कहते हैं प्रो निउकलियाई कि अभी निउकलियस पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ है यहां पर भी वही चीज है यह जो है वो प्रो निउकलियाई कहलाते हैं और यहीं पर आप ट्रांसफर करेंगे हमें ठीके अब क्या करेंगे अब आप खुद समझ पा रहे होंगे कि यहां से हम लोग ले लेंगे केवल एंवेलप को करेक्ट वाला ठीके और यह जो सन अचना है इसको निकाल कर ठेक देंगे एंड इसको हम जो है वो नस्ट कर देंगे इसको जरूरत नहीं है और इसको जो है इसके अंदर ट्रांसफर कर देंगे यह वाला इसके अंदर हमने ट्रांसफर कर दिया और इसको हमने नस्ट कर दिया यह है प्रो नुकलियस ट्रांसफर यह स्पिंडिल ट्रांसफर से ज़्यादा बहतर है यहाँ पर एक भी माईटो कॉंड्रिया ट्रांसफर नहीं होता है तो यह कंडिशन जो है निशेचन के बाद ट्रांसफर किया जा रहा इसके पहले जो आप देख रहे थे तो अब यह जो बच्चा पैदा होगा यह जो पीछे बच्चा पैदा हो रहा था उस पर अगर आप घौर करें तो क्या पाएंगा इन बच्चों में यहाँ से भी चाहे वहाँ से भी हमारा आंसर तो हो जाएगा विससे कि निशेचन के पहले भी ट्रांसफर करते हैं निशेचन के बाद भी ट्रांसफर करते हैं माइटोकॉंड्रिया को निशेचन के पहले भी रिप्लेस्मेंट किया जा सकता है उसका निशेचन के बाद भी किया जा सकता है लेकिन एक बात इसमें और ज़रा गवर करें आप कि जो बच्चा पैदा होने जा रहा है चाहे यहां से, चाहे वहां से उस बच्चे में तीन लोगों का DNA है तीन लोगों के जनेटिक करेक्टर उस बच्चे में है एक इनका एक इनका Mr. X का तीन लोगों के जनेटिक करेक्टर के साथ यह बच्चा पैदा होगा और ऐसे बच्चे जिनके जिनमें तीन व्यक्तियों के आनुवांशिक लक्षण समलित हो उनको कहते हैं त्री पैरेंट बेबी इस बात को याद रखिएगा सरोगेसी से पैदा होने वाला बच्चा त्री पैरेंट बेबी नहीं कहलाता उसमें भी तीन लोग शामिल होते हैं एक वह माता जो गर्व में धारन करती है एक वह जिसका ओम होता है और एक वह पूरुष जिसका इस्पर्म होता है लेकिन बच्चे में जेनेटिक करेक्टर केवल जो है वो उन दोनों से उसको थ्री पैरेंट बेबी नहीं कहते हैं कभी भी नहीं कहते हैं यहाँ पर इसको हम कहते हैं कि यह थ्री पैरेंट बेबी है क्योंकि सरोगेसी के अंदर जो है वो जेनेटिक करेक्टर के वोल दो लोगों के होते हैं जो उसके जेनेटिक माता पीता होते हैं उनके इसलिए सरोगेत बच्चे को कभी सरोगेसी से पैदा होने वाले बच्चे को आप three parent baby नहीं कहेंगे लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बच्चे में तीन लोगों के जेनेटिक करेक्टर हैं इसलिए ऐसे बच्चों को three parent baby कहते हैं तो यहाँ पर बहुत डीटेल में तो मैं नहीं या पाया और संभव भी नहीं है आपको समझ रहे हैं लेकिन हमारे परसन का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा कि जब हम mitochondrial spindle transfer कर रहे हैं तो निशेचन के पहले कर रहे हैं और जब हम pro nuclear transfer कर रहे हैं तो निशेचन के बाद कर रहे हैं इसका मतलब यह भी जो है हो सही है और आंसर आपका यह हो जाएगा ठीक है दोनों technologies मैंने इसलिए आपको समझा दी तक कि कोई संसर न रह जाए मैं अगर सिर्फ बता के निकल जाता तो साइद आपको संसर रहता कि नहीं पताने सही है गलत है मैंने दोनों technologies जो prominent technologies हैं उन दोनों को बता दी आपको एक मिन निशेचन के पहले और एक निशेचन के बाद का ट्रांसफर जो हो रहा है निशेचन के पहले वाले में दिक्कत होती है उसमें पूरी तरीके से सुधार नहीं हो पाता है कुछ चीज़े बची रह जाती है निशेचन के बाद वाले में जो है वो ऐसी कोई समस्या जो है वो नहीं रह जाती है तो ये जो है आपका आंसर है अगला प्रशन बालगार वन और बालगार टू प्रद्दोगिकियों का टेकनोलोजीज का उलेक किसके संदर में किया जाता है बड़ा ही फैबरेट सवाल है UPSC का BT कापास पर आज तक जितने सवाल पूछे गए हैं उतना मुझे निरे तक किसी भी एक विशे पर पूछे गए होंगे ये दोनों जो हैं वो BT कापास की जो हैं वराइटीज है मेरे ख्याल से आब BT कापास के विशे में जानते होंगे BT कॉटन BT कॉटन का डेवलप्मेंट Monsento नाम की एक कंपणी ने किया है Monsento नाम की एक कंपणी है इसने इसको बनाया है भारत में इसका बितरन जो है वो महाइको के द्वारा किया जाता है महरास्ट र हाइब्रिड सीट कंपनी जेनेटिक इंजिनिरिंग के माध्यमस इसको तयार किया गया है मतलब कपास के आनुवांसिक सनचना में इसके DNA में जो हो संसोधन किया गया है क्या संसोधन किया गया है बैसिलस थूरंजियंसिस नाम का एक बैक्टिरिया है BT बैक्टिरिया जो है इसके क्राई जीन को जो है वो प्रवेश करा कर ये जीन का नाम है क्राई क्राई जीन को जो है वो कपास की फसल में प्रवेश करा कर BT का निर्मान किया गया है ठीके यह क्राईजीन एक जहर बनाता है, एक टॉक्सिन बनाता है, जो कपास की फसलों पर लगने वाली बोल वर्म, इसको जो है वो नश्ट कर देता है, मतलब कपास की फसल अब खुद ही जो है वो इस काबिल बन जाती, यही है बोल वर्म, जो यहां पर लगता और पूरा रूई ़िवर बात कर देता है, तो कपास की फसल जो है, खुद ही इस काबिल बन जाती है, तो वा इस बोल वर्म को जो है वो नश्ट कर दे, अलग से किसी जो है वो इंसिक्टिसाइड या पिस्टिसाइड के जरूरत हमको नहीं परती है, यह है बीटी कपास, ठीके, यह है इसका बोल वर्म की एक वराइटी या और है जो हमारे हाँ पाई जाती है, इसको पिंक बोल वर्म कहते हैं, और ये देखा गया है कि जो अमेरिकी बोल वर्म है, जो भी आप देख रहे थे, उस पर तो ये बीटी का पास या क्राइजीन बड़ा प्रभावशाली है, इस पर उतना प यह दोनों ही जो है वो BT cotton की varieties है इन दोनों को तयार करने का काम Monsanto ने किया है फर्क क्या है कि यह single gene टेक पराधरी थे और यह double gene टेक पराधरी थे यहाँ पर केवल क्राई 1 A C gene का प्रयूख किया गया है जब कि यहाँ पर क्राई 1 A C प्लस क्राई 1 A B इन दो gene का प्रयूख किया गया है 2002 में उसको अनुमती भारत में दी गई थी Genetic Engineering Appraisal Committee के द्वारा भारत में वानजी कुथपादन के लिए Commercial Production के लिए और 2006 में अनुमती दी गई थी इसको बानजी कुथपादन के लिए यह चर्चा में एक बार बहुँ ज़्यादा आ गया था जब इसको Patent कराने का प्रयास किया था Monsanto Mahiko ने लेकिन भारत की सुप्रीम कोट ने मना कर दिया कि इसको Patent नहीं करा जा सकता क्योंकि यह कोई इनौवेटिव श्रोध या इनौवेटिव रिसर्च का नतिज़िए नहीं है आपने पहले वाले में थोड़ा सा संसोधन भर किया है यह कोई हम नहीं कर सकते कि यह कोई आविशकार है यह कोई इनिवेल्शन नहीं है यह केवल संसोधन है इसलिए पर patent नहीं दिया जा सकते। तो उस्क्त में काफी चर्चा में आ गया था बोलगाड वन और बोलगाड टू। तो यह किस से related है यह? जेनेटिकली मौडिफाइट क्रॉप से related है ना, बीटी का पास तो जेनेटिकली मौडिफाइट क्रॉप है, तो उसी से related होगा, परकूं का उत्पादन, इधर भी पर सकते हैं, तो क्या लग रहा है, क्या होना चाहिए, यही होना चाहिए, यही होगा ही होना क्या चाहिए, यही होगा, बीटी का पास genetically modified जो है वो crop plant है, और इसी से जुड़ा बोलगार 1 और बोलगार 2 है, cry 1 AC, दूसरे में cry 1 AC, cry 1 AB, 2002, 2006, औ जो हमारा appraisal committee है, genetic modification GEAC कहते हैं उसको, तो उसको भी याद रखिएगा, तो यहां से जो है genetic engineering appraisal committee, इसको जो है वो, जो हमारा environment protection act 1986 है, परेवर्ण सनक्षण अधनियम 1986, उसी के अंतरगर जो है इसको अस्थापित किया गया था genetic engineering appraisal committee को, पहले इसका नाम था genetic engineering approval committee, लेकिन 2010 मिसका नाम बदल दिया गया, जब ministry का नाम change किया गया, बन और परियावर्ण मंत्राले से उसका बन परियावर्ण और जलवाय परिवर्थन मंत्राले किया गया, तब इसका भी नाम बदल कर genetic engineering appraisal committee कर दिया गया, यह एक ऐसी संस्था है, जो कि, जो भी genetically modified organisms होते हैं, उनके उत्पादन को, उनके वितरन को, उनके बानिजिक जो है वो प्रियोक को, उनके भंडारन को, इन सब को विनियमित करने का, regulate करने का काम, GEAC के द्वारा ही किया जाता है, और एक बात और याद रखिएगा कि अभी तक, till date, यह जो BT का पास है, वह एक मात्र ऐसी genetically modified crop है, जिसक एक commercial production की अनमती भारत में है, commercial production, और यह खाद फसल नहीं है, इसके बाद जो है वो एक और फसल आई थी, BT बैगन, उसको भी अनमती दी गई थी, लेकिन भिरोध के कारण अनमती को वह आपस ले लिया गया, एक दिल्ली बिश्विद्याले के दोरा डेबलप किया गया है, GM GM सरसों, DMH 11, उसको भी अनमती दी गई थी, लिन कोर्ट ने उस पर रोक लगा दी है, तो अभी तक तो किवल एक मात्रे ही है, जिसका commercial production जो है भारत में हो रहा है, तो बोलगाड 1, बोलगाड 2, आंसर आपके सामने है, किसी pressure cooker में जिस तापमान पर खाद्य पकाये जाते हैं, वो मुख्यता निमलिकित में से किन पर निर्भर करता है, पहला धकन में इस्ति छिदर का छेतर फल, दूसरा ज्वाला का तापमान, तीसरा धकन का भार, लीड जो है उसका भार जो है, वो वेटाफ लीड, नीचे द खास बात क्या है, boiling जो point होता है water का, उसको increase करने ताप, कैसे? pressure बना कर, boil करेगा water जब तो उसके molecules दूर भागेंगे, simple सा issue होता है, कोई भी चीज जब temperature बढ़ाते हैं, जब boil करने लगता है, तो gas बनेगा उसके बाद, तो जो उसके molecules से वो दूर भागेंगे, हम क्या कर रह करके जबरदस्ती उनको नजदीक लाने का प्रयास करें, नहीं नहीं जाने देंगे, यहीं रहो तो, तो water जो 100 degree Celsius पर उबलता है, वह जाकर उबलता है 121 degree Celsius पर, 21 degree का जो है फरका जाता है इसमें, pressure cooker जो है, 121 degree Celsius पर उबले जाकर उबलेगा पानी उसमें, भाब बनना शुर जो है जो आम तोर पर नहीं गलती है, वह जल्दी गल जाएगी, यह है pressure cooker का पाइदा, अब pressure cooker में जहार इस बात है कि भाब बनाने के लिए आपको flame का temperature तो चाहिए ही, जितना जादा होगा उतनी तेजीस भाब बनेगी, next जो है वो, जो धक्कन के कछिद्र होता है, उसका शेतरफल जितना कम होगा, उतना प्रिसराई होगा chamber, और cooker का gaze जो है जितना ज्यादा मोटा होगा, उतना ज्यादा, तो मैं यहाँ पर तीनों के साथ जाना चाहूँगा, यह, यह, और यह, डी के साथ, ठीक है, इसमें जो है वो थोड़ा सा कहीं कहीं जो है वो, लोग एका छोड़ रहे हैं, लेकिन यह, तीनों जो है इसमें correct है, वो ही है, यह भी है, यह भी है, ठीक है, इसमें कुल मिलाकर जो है उस pressure को create करने वाला issue है, जितना ज्यादा gaze जो है मोटा होगा, उतना ज्यादा जो है pressure create होगा, और उतना ही ज्यादा वह isolated system की तरह बेवहार करेगा, तो धकन की मोटाई या धकन का जो lead का जो pressure, जो weight होता है, वो भी matter करता है, जो छिद्र का छेत्रपल है, वो भी matter करता है, और ज्यादा का तापमान तो matter करता ही करता है, तो यहाँ पर मैं तीनों के साथ जो है वो, जा रहा हूँ, answer आपका यह होगा, इस प्रसंद को लेते हैं, पहले हम लोग जो है वो, वाइरस को एक साथ ही देख लेंगे, इस प्रसंद को ले लेते हैं जरा, वाइरस के तीनों को एक साथ हम देख लेंगे, एकदम निशिंद रही, साथ में वाइरस को आपको कुछ बता दूँगा, उसके साथ वाइरस सा वाले सारे कुछ जना आपके कभी भी गलत नहीं होंगे जल किसी अन्य की अपेक्षा अन्य द्रव की अपेक्षा अधिक पदार्थों को घोल सकता है क्योंकि आपसन इसकी प्रक्षि और के द्वीदर्विय है या ऊउश्मा का सुचालख है इसकी बिस्स्ट-ूस्मा का मान ऊच्च होता है या हाइडरोजन का एक ऑकसाइड है जलगे मॉलिक्यूल में बड़ी खास बात होती है यह जो है वो oxygen का मॉलिक्यूल होता है और यह जो है वो hydrogen के मॉलिक्यूल होते है ठीक है? अब यहाँ पर जो है यह hydrogen जो है positively charge क्योंकि इतनी दूर होते है कि इनका charge पूरी तरीके से जो है वो नस्ट नहीं होता है तो इस तरीके से जो है यहाँ पर positive और यहाँ पर तो इसमें जो है वो दो poles बन जाते है negative, positive ठीक है? इसलिए जो है बहुत आसानी से किसी भी चीज के साथ यह जो है जो है वो अगर negatively है तो positive वाला जूर जाए अगर positive है तो negative वाला जूर जाएगा किसी भी चीज को बहुत आसानी से गोल लेता है अपनी इस bipolar nature की बज़े से द्वी ध्रुबी यह प्रकृत की बज़े से जल के molecule में बड़ी ही मतलब चीजे जो है समाहित है इस molecule के आधार पर इमी व्याख्या भी कर सकते हैं कि ऐसा क्यों होता है कि temperature जब कम करते हैं तो 4 degree Celsius लेकर 0 degree Celsius तक इसका जो घनत तो है घट जाता है आयतन बढ़ जाता है उसमें भी region यही होता है कि hydrogen के साथ hydrogen जूड़ जाता है crystal बनने लगते हैं घनत तो आप जानते हैं कि जो एक आयतन में जो है वो समाहित द्रब्यमान जो होता उसी को घनत तो कहते हैं इकाई आयतन में कितना द्रब्यमान समाहित है उसी को घनत तो कहते हैं तो इकाई आयतन म ठीक है और धीमा होने के बाद आम तोर पर जो दूसरे द्रव अगरा होते हैं उनमें नजदीक आ जाते हैं धीमा होंगे तो दूर नहीं जाएंगे नजदीक ही रह जाएंगे यहाँ पर क्या होता है कि वो इसके साथ हाइडोजन एक हाइडोजन इसके साथ बना लेगा Molecular arrangement जो है इसको bipolar nature देता है यही molecular arrangement इसको जो है वो घनत को घटाने का काम करता है कि 4 degree Celsius के नीचे जा रहे तो 0 degree Celsius तक घनत घट जाता है यह बड़ा आयतन बढ़ जाता है बड़ा strange किसम का behavior है इसका लेकिन यह इसके molecules के shape की वज़े से ही होता है तो यहाँ पर answer आपका जो होगा यह बड़ा बढ़िया प्रसन है एक प्रकास ब्यवस्था के संदर में sodium बत्तिया एलेडी बत्तियों से किस तरह भिन्न है वो ऐसे तो बहुत सारी भिन्नता है उनमें एक जो है वो gas discharge पर आधारीत है अगर हम दोनों की भिन्नताओं की बात करें ज़र देखी अगर प्रनाली की बात करें कारे प्रनाली क्या है तो यह जो है वो gas discharge पर आधारीत है और यह diode system है light emitting diode है ठीक है यहाँ बार diode अभी यहाँ पर detail में नहीं समझा सकते लेगर वो light emitting diode है यह जो है वो discharge system पर है दूसरा जो इसमें basic difference है light का difference है यहाँ पर जो light होती है 589 से लेकर 589.56 nanometer तक की होती है yellow light यह nanometer frequency दे दी मैंने yellow light होती है मतलब एक ही रंग का प्रकाश होता है monochromatic होता है single color होता है पीले रंग का प्रकाश आपने देखा हो यहाँ पर जो होता है वो 400 nanometer से लेकर 700 nanometer तक होता है ठीके तो ज़्यादा विश्तरित परास है इसकी light आपको white दिखाई देगी क्योंकि इतनी सारी frequencies का मिश्रन होता है कि इसकी light यह आपको white दिखाई देगी ठीके सफेद दिखाई देगी यह भी एक difference है इसे यह monochromatic होती है जबकि वो ज़्यादा जो है वो आपको color ranges दे सकती है और basically उसकी light white ही होती है और भी issue है इसके साथ इसकी जो life होती है वो काफी कम होती है स्टार्ट होने का time जो है थोड़ा ज़्यादा लगता है जब तक gas जो है आईनी कृत नहीं हो जाए कि तब तक light आपको नहीं मिलेगी और धिरे-धिरे करके जो है वो gas समाप्त होती है और वह जो है वो lamp आपका जो है वो धिरे-धिरे करके खतम हो जाता है LED के बारे में बात करें तो sodium lamp से 10,000 घंटे ज़्यादा life उसकी होती है 10,000 hours more life इसकी तुलना में उसकी होती है एक और बड़ा अच्छा concept इसका है अगर आप LED ले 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 तो इसकी light ऐसे फैलती है sodium lamp की light ऐसे 360 डिगरी फैलती है और इसी जगह पर अगर आपके पास जो है LED है तो इसकी 180 डिगरी पर फैलती है 180 पर रहती है इसकी 360 पर रहती है तो sodium lamp की तुलना में LED हर हाल में बहतर है life use की ज़्यादा बहतर है energy efficiency ज़्यादा है उसकी जो shadow नहीं बनता monochromatic होगा तो shadow बनेगा परचाही बनने लगती है 360 coverage होने की वैसे जो बहुत लंबी दूरी travel नहीं कर सकती है तो बहुत सारी चीज़े जो है वो LED का परियोग बढ़ा रही है और यही वज़ा है तो हम ज़रा आपने प्रस्न देखते हैं तुलना तो हम बाद देख लेंगे ज़रा question देखा जाए sodium बत्तियां प्रकास को 360 degree मुथपन करती है किन्तो LED बत्तियों में ऐसा नहीं 180 पर हो ताभी बात की यह बात तो सही है इसमें क्या दिक्कत है सड़क की बत्तियों के रूप में LED बत्तियों की तुलना में sodium बत्तियों की उपियोगिता अधिक होती है कैसे हो सकती है LED जो है 10,000 घंटे जादा चलती है यह बात हो इनी सकती है यह तो गलप है sodium बत्ति के दिर्श प्रकास का spectrum लगभग एक वरणी होता है ठीक है बिल्कुल ठीक है लगभग एक वरणी तो होता ही है 0.56 तक जो है थोड़ा जा रहा है लेकिन लगभग एक वरणी ठीक है हो जबकि यह लेडी बत्तियां सडख प्रकास विवस्था में सार्थक वर्ण सुविधाएं color advantage प्रदान करते हैं बिल्कुल ठीक है एक और तीन सही होगा इसका आंसर को हो सा है यह ठीक है अब यहाँ बना कर नहीं दिखा रहा हुए मैं आपको बना कर दिखा दूँ दिखी कैसे काम करता है वो classroom program का हिस्ता है आएंगे तो आपको स्वागत प्रेक next पर चलते हैं अगले प्रशन पर A.C.E.2 पदका उलेक इसको तो निश्चित रूप से अपने current affairs में पढ़ा होगा निश्चित रूप से पढ़ा होगा basically यह जो A.C.E.2 है यह एक तरीके से इसको कहते हैं angiotensin creating enzyme 2 यह यह एक खास enzyme है जो कोशिकाओं के surface पर attach होता है कोशिकाओं की सतह पर attach होता है और विशेस रूप से यह जो है वो ऐसे अंगों से जुड़ा हुआ है जो आपके blood pressure को control करने वाले अंग है heart की cell से kidney की cell से जुड़ा हुआ है यह और विशेस रूप से heart के संदर में इसको देखा गया था COVID-19 वाले issue में जो है वो coronavirus वाले में देखा गया कि जिस surface से यह जुड़ता है उस surface पे जो है कुछ ऐसे रास्ते बना देता है कोशिका में जिससे virus आसानी से प्रवेश कर जाता है मतलब यह cells में जो है ऐसे points create कर देता है यह enzyme जुड़ने के बाद जिससे virus जो है बहुत सरलता से प्रवेश कर जाता है और जो heart attack की problems बहुत जादा हुई है उसके लिए यह जिमेदार माना गया तो यह virus संक्रमन की दर को बढ़ा सकता है यह enzyme यह इसके साथ जो है जुड़ा हुआ एक मुद्दा है यहाँ पर आनुमासी के रूप से रूपांतरित पाद नहीं यह तो बेकारी है यह gene नहीं है कोई भारत के निजी उपग रहे हैं इसका भी कोई मतलब नहीं है बन ने प्राणियों पर नहीं यह भी ठीक नहीं है आपका अंसर जो है विशार जुने तरोगों का प्रसार है यह सीधा अधसा प्रसंता करेंट से जरा सागर आप जुड़े रहे होंगे निस्जी तरूप से जुड़े रहे होंगे COVID-19 में जितनी बातें चर्चा में आई है मुझे निले था कितनी बातें कभी किसी बीमारी बारें चर्चा में आई हो क्योंकि हम लोग उन्हों तो अपने जीवन में ऐसा कुछ देखा नहीं और भागवान ने करें आगे कभी देखें हमारे जो बड़े बुज़र्ग थे उन्होंने भी कभी ये कंडिशन अपने जीवन में नहीं देखी थी तो इससे अवेर रहना आपका करतब भी है इसके बारे में सारी बातें जानना आपका करतब भी है ठीक है प्रिया जो है वो simply याद रखेंगे कि कोशिका इस तरीके से है यह इसकी surface पर जो हो attach होता ही है enzyme जो है वो एक protein है जो इसकी surface पर attach होता है लेकिन यहाँ पर attach होने बाद यह कुछ points create कर देता है जहां से virus जो है वो सरलता से अंदर चला जाता है और कोशिका के अंदर जाने के बाद फिरो तबाही बढ़ा देता है यह जो है वो ACE2 विस्फिनॉल A BPA जो चिंता का कारण है निम्लिखित में से किस प्रकार के प्लास्टिक के उत्पादन में एक संदचनात्मक मुख्य घटक है विस्फिनॉल A यह जो होता है वा के से बनता है पॉली कारणिए जो है वो एक थर्मो प्लास्टिक फाइबर है प्लास्टिक का जो है सबसे देखेर दो होता है मैं दोनों को चर्चा करदेता हूं यहाँ पर करता हुए थर्मो प्लास्टिक और दूसरा है थर्मो सेटिंग प्लास्टिक ठीक है थर्मो प्लास्टिक का गुण क्या होता है कि यह बहुत कम तापमान अगर कर दीजिए टेंप्रेचर जो है वो घाटा दीजिए अगर यह थोस हो जाएंगे तो मजबूर थोस सॉलिट टेंप्रेचर बहुत ज़्यादा बढ़ा दिये तो मुलायम हो जाएंगे लेकिन टेंप्रेचर फिर बढ़ा यह तो फिर थोस हो जाएंगे Recycle इनका खूब इस्तेमाल हो सकता है Temperature कम करने पर यह soft हो जाएगे Temperature बढ़ाने पर यह hard हो जाएगे Temperature बढ़ाने पर यह soft हो जाएगे वो जो है, वो बहुत high temperature पर भी hard बना रहता है लेकिन अगर एक बार soft हो गया तो फिर अपने शेप में दुवारा वापस नहीं लोटेगा थर्मो सेटिंग वाला इसलिए इसका इस्तेमाल खूब किया जाता है बॉटल्स वगरा बनाने में जो वाटर बॉटल्स वगर आप देखते हैं खूब इससे जो है बनती है वाटर बॉटल्स होगरा है खूब बनाई जाती है इससे थर्मो प्लास्टिक या पॉली कार्बोनेट से इसके जो है वो पॉलिमर्स से बनाई जाती है जो बॉटल्स होती है बड़ी वाली वाटर बॉटल्स छोटी वाटर बॉटल्स इसके और भी कई सारे इस्तेमाल है, जो can होता है, बहुत सारे canned जो है, drink आप देखते होंगे, canned food आप देखते होंगे, उसके अंदर की surface बनाने के लिए जो है वो, इसको oxygen के साथ मिला कर प्रयोग किया जाता है, epoxy form करते हैं उसको, तो खूब इस्तेमाल इसका होता है, दैनिक water bottle 20 liter वाला मंगवाते हैं, तो उसमें भर-भर के होता है, खूब होता है उसमें, तो इस तरीक एक चीज़े को बनाने वे, क्योंकि इसमें एक खास बात ये है, मुलायम हो जाए लिए फिर सपने shape को प्राप कर लेगे, जैसे temperature को आप कम करेंगे तो, इसले खूब इस्तेमा हैं उनको कमजोर करता है, ये मोटापे में बृद्धी के लिए उत्तरदाई है, डिप्रेसन के कारण जन दे सकता है, एक रिप्रदक्टीव डिजीजेस को जन दे सकता है, ठीक है, पॉलिसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम को जन दे सकता है, PCOD कहते हैं मैलाव में यह समस्या पाई आती है breast cancer में भी इसकी भूमिका देखी गई है insulin resistant मतलब यह है जो है diabetes भी generate कर सकता है inflammation को जन दे सकता है colon cancer को जन दे सकता है यह बहुत खतरना चीज़ी है और इसलिए बहुत जादा चिंता का विशह है स्वास्त समद्धी ऐसी कोई समस्या नहीं है आपके किसी भी हैं से जहां पर इसकी भूमिका को जो है आप investigate न कर सकते हैं लेकिन उसके बावजुद भी आप देखने हैं धडले के साथ इसका इस्तेवाल होता है हम लोग बिना जाने उस डिब्बे पर लिखा होता कभी आप देखे तो उस पर तक लिखा होता है यह नहीं किस से बना है वो विस्पिनॉले वाला ठीके यह बहुत चिंता का विशह तो है बहुत जादा चिंता का विशह है बाराल यह polycarbonate है thermoplastic और thermoplastic होनी की वएसे इसका इस्तिवान फूब किया जाता है उसको याद रखिए निमिकित में से किसे triclosan के बिद्यमान होने की किसमे triclosan के बिद्यमान होने की सरवादिक संभावना है जिसके लंबे समय तक उचस्तर के प्रभावन में रहने को हानिकारक माना गया है triclosan एक antibacterial material है एक chemical है जो antibacterial material है और इसका प्रियोग किया जाता है ऐसे पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए जो बार-बार जो है वो open और close होते रहते हैं जैसे की साबून जैसे की toothpaste ये सारी जैसे की shampoo इन सब में triclosan का प्रियोग किया जाता है और खास्तार अपर जो antibacterial साबून अगर आते हैं उनमें तो खूब होता है triclosan और यह जो है काफी खतर है antibacterial है सबसे जादा जानते हैं इसकी problem कहां पर है यह भी एक बहुत बड़ा कारण है जो antibacterial resistance का जो जन्म हो रहा है उसका antibacterial resistance का मतलब आप समझते होंगे कि जो bacteria है या जो सूक्ष जीवित रोक कारक है उन पर अब antibiotic दमाओं का असर नहीं होता क्यों? क्योंकि थोड़ा-थोड़ा खाके immune हो गया है हर जगा आपने antibiotic फैला रखा है परशुनों को जो है भर-भर के antibiotics की आप जो है injections देते हैं उनके milk में आ रहा है triclosan का प्रियोग जो है शायद ही कोई ऐसी toleratories हो सायद ही कोई ऐसी प्रसाधन सामगरियों जिसमें इसका प्रियोग न होता हो खुब प्रियोग होता इसका bacteria इससे भी immune हो रहा है वही जो एक concept था कि किसी थोड़ा-थोड़ा जहर देते रहे एक दिन जहर के लिए immune हो जाएगा वही concept है bacteria को हर जगा antibiotic मिल रहा है तो धिरे-धिरे करके bacteria उस antibiotic लिए immune होता जा रहा है इसकी बाकी सारी problem तो एक तरफ है यह एक बहुत बड़ी problem है कि यह भी microbial multi drug resistance है उसमें यह भी जो है वो एक बहुत बड़ा कारण है या जो antibiotic resistance जो है जर्म ले रहा है उसका यह बहुत बड़ा कारण है ठीके तो microbial antibiotic resistance का एक बहुत बड़ा कारण जो है वो triclosan होता है ये चर्चा का बिशे लंबे समय तक रहा था इस पर 10-15 दिन लगातार मुझे लगता है कालागल पेपर्स में जो है वो आटकिल साय थे ट्राइक्रोशन को लेकर कि इसके प्रियोग को जो है किसी भी तरीके सरोका जाना चाहिए ठीक है तो कोई ही प्रसाधन समगरी जो है उन सब में साबून में सैंपू में टूथपेस्ट में इसको डाला जाता है ताकि वो जल्दी सर न जाए इंटी बेक्टिरियल बना रहे है उसमें बदवून आने पाए परिरक्षक्रू में इसका प्रियों करते है ताकि आपका सरी बेक्टिरिया मुखत रहे आपका मुव बेक्टिरिया मुखत रहे और इसका परचार किया जाता है लेकिन इसकी मात्रा इतनी कम होती है इक बेक्टिरिया इम्यून होता चला जाता है तो यहां पर जो है वो प्रसाधन समगरी आंसर आपका D होगा टालोटरीज खगोली दूरियों को प्रकास वर्स में मापे जाने का कारण निम्रिकित में से कौन सा सही है ठीके, खगोली दुरियों को प्रकास वर्ष में मापे जाने के पीछे क्या कारण है प्रकास वर्ष है क्या पहले तो लाइट इयर एलवाई ये क्या है प्रकास वर्ष सीधा समतलब होता है कि प्रकास एक वर्ष में निर्वात में जितनी दूरी तै करता है उसी को प्रकास वर्स कहते हैं उसी को जो है वो light year के नाम से जाना जाता है कितना यह होता है 9.46 trillion किलो मीटर की दूरी होती है एक साल में प्रकास निर्वात में इतनी दूरी जो है ट्रबल कर लेता है यह distance का जो है वो astronomical distances मापने का जो है एक तरीक है खगोली पिंडों के बीच के जो दूरिया होती है उनका जो है एक इकाई है उनकी एक यूनिट है आप जानते हैं कि खगोली दूरियों को तीन में मापा जाता है एक astronomical unit जो सबसे छोटी दूरी होती है astronomical unit आपको पता होगा कि पृथभी से लेकर सूर्य तक की जो दूरी है उसको एक astronomical unit कहते है मतलब गर कहा जाए कि पृथभी से फाला या x-pind की दूरी दो astronomical unit है इसका मतलब यह है कि पृथभी से उस पिंड की दूरी जो है वो 300 million km है क्योंकि यह 150 million km की दूरी होती है astronomical unit इसको सबसे छोटी दूरी माना जाता है 150 million km की दूरी astronomical मतलब सूरे से पृत्वी से सूरी की जो दूरी है वो 150 million km है तो इसको एक unit मान लिया है या एक astronomical unit होगी या एक खगोली इकाई होगी तो अगर कहा जा रहा है कि 2 खगोली इकाई दूरी है तो फिर 300 हो गया तीन खगोली इस तरीके से जो है वो हम नापते हैं उसके बाद दूसरी unit आती है ये ठीक है light year, एक साल में प्रकास निर्वात में जितनी distance तै करता है यतनी तै करता है तो इसको हम मानते है क्योंकि प्रकास की चाल जानते है तो यह जो है वो एक light year होता है एक और भी है parsec parsec बहुत लंबी दूरी है 3.26 light year क्या सपास यह होता है 3.26 light year तो सबसे लंबी दूरी में अपने का मात्र कभी फिलाल हमारे पास यह parsec are 3.26 light year यह होता है वो यह सारी है क्यों हम प्रियोग करते हैं लाइट इयर का प्रियोग हम क्यों करते हैं प्रकाश के चाल का प्रियोग क्यों करते हैं क्योंकि प्रकाश की चाल निर्वात में हमेशा एक समाग रहती है प्रकाश की चाल निर्वात में कभी हो इनी सकता हमारा जो सिस्टम है जो एस्ट्रोनॉमिकल सिस्टम हमारा है जो ब्रमांडी ये प्रणाली हमारी है वो डायनमिक प्रणाली है दूरियां घटी बढ़ती रहती है यह तो आप जानते हैं कि गुरुत या गुरुत्वा कर्शन जो है द्रब्यमान पर निर्भर करत और अगर द्रवयमान ने च्छरण होगा तो जाहिर सी बात है कि गुरुत्व परिवर्तित होगा ही है। और दूसरा कि जो गुरुत्वा कर्शन है वो प्रकास को कर्व पात पर चलने के लिए विवर्श कर देता है। देखते हैं। वार्श को मैं थोड़ा से जो है कर देता हूं ताकि आप उन सारे प्रस्णों को दो तीन प्रस्ण जो बचे हैं उन सब को सॉल्व कर सकते हैं। वार्श या विशान विशान जो है इसको कैसे परिभासित करते हैं। वार्श जो होता है वो संक्रामक अनु है। मतलब जब तक यह कोशिता के अंदर नहीं है तब तक यह जो है वो एक मॉलिक्यूल के रूप में होता है। क्या होती इसकी सनचना ज़रा देखिए। अगर वार्श की सनचना के बारे में हम बात करें। तो इसको हम दो वर्गों में डिवाइड कर सकते हैं। अनिवारिय अवयव और वैकल्पिक अवयव वाइरस में जो है कुछ अनिवारिय अवयव होते हैं इसकी सनचना में अनिवारिय अवयव दो हैं कैपसिड और जेनेटिक मेटिरियल यह जो है वो एन्विलप है यह वैकल्पिक है अधिकान्स वारिस में नहीं पाया जाता है ठीक है कैपसिड जो होता है वो प्रोटीन का बना होता है और जेनेटिक मेटिरियल जो है वो या तो डीने होगा डीने अथवा आरेने वारिस में कभी भी डीने और आरेने एक साथ नहीं होता है तो यह जो है वो यह इशू है इसके साथ अगर ऐसे हम इसको देखना चाहें तो एक सामाने रूप से अगर मैं इसकी सनचना बनाओं हालां कि वाइरसे की सनचना अलग अलग होती है लेकिन हम अपने हिसाब से बना लेते हैं ताकि अपनी वास्ता मस रखें तो यह प्रोटीन की इकाईयों से बनी हुई समझना है ऐसी बना लेते हैं तो देखने भी वच्छा लगे इसी को कैपसिड कहते हैं यह जो सनचना आपके सामने है यह प्रोटीन से बनी हुई है यह है कैपसिड और इसके अंदर ही होता है इसका जेनिटिक माटीरियल बियन्ने अथवा आरिन्ने कन्क्यूज नहीं होईएगा दोनों में से कोई एक होगा यह समझना होती है इसमें कोई भी कोषिकी अवयव नहीं है कोई माईटोखोंड्रिया नहीं है कोई लाइसो प्रोटीम नहीं है कोई राईबोसों नहीं कुछ भी नहीं है लेकिन उसके बावजूद भी यह कोशिका में प्रवेश करने के बाद वो सारे काम जो है कर सकती कोशिका के संसाधन पर कबजा कर लेगी और कोशिका की जो प्रणाली है उस पर भी कर दो कोशिका के पूरे सिस्टम पर कबजा कर लेता है और फिर कोशिका का इस्तेमाल करता है अपनी संख्या बढ़ाने के लिए अपने आपको multiply करने के लिए इसलिए इसको कहते हैं कि यह है अपवाद है कोशिका सिधान्त का उसमें कहा जाता है कि जो भी जीवित होगा कोशिका सिधान्त कहा गया है कि जो भी जीवित होगा वो कोशिका से बना हुआ है कोशिका सिध्धान का यह पहला पॉइंट है कि सभी जीव जो है वो कोशिका से बने हुए है जो जीवित है वो कोशिका से बना हुआ है लेकिन कोशिका के अंदर तो यह भी जीवित है कोशिका के बाहर ही हम्रित है इन कोशिका के अंदर तो यह भी जीवित है क्या यह कोशिका से बना है कहा है कोशिका इसलिए कहते हैं कि वाइरस कोशिका सिध्धान्त का अपवाद है वाइरस निर्जीव और सजीव के बीच की कड़ी है ये सारी बाते कही जाती है एक बात और याद रखिएगा बहुत important बात है वाइरस केवल जीवित कोशिका के अंदर ही multiply हो सकता है कहने के मतलब क्या है कि आपके पास कोई अगर जीवित कोशिका है कोई bacteria है कोई fungus है पौधे की कोशिका है जन्त की कोशिका है शैवाल की कोशिका है अमीबा है, paramecium है कुछ भी है ये जीवित कोशिका है इन सब को आप बस उचित पोशक माध्यम दे रीजिए प्रयोगशाला में इन में विभाजन शुरू हो जाएगा मतलब जो जीवित कोशिका है बैक्टिरिया से लेकर एनिमल तक कुछ भी सारे नामाने ले ली उन सब को आप प्रयोगशाला में संसलेशित कर सकते हैं लेकिन वाइरस को प्रयोगशाला में संसलेशित नहीं कर सकते क्योंकि वाइरस केवल और केवल जीवित कोशिका के अंदर ही बहुगूनित होता है इसका multiplication केवल जीवित कोशिगा के अंदर ही होता है कभी भी इसको संस्रेशित माध्या में परियोक्षाला में आप बहुगूनित नहीं कर सकते हैं यह बहुत important बाद इसको याधर ध्यान रखिएगा और आपका प्रस्ण भी है अब इवाँ पर चलते हैं लोग अब इसके genetic material तो यह इसका capsid हो गया यह इसका genetic material है genetic material के आधार पर जो viruses है इनको दो वरगों में आप divide कर सकते हैं viruses genetic material के आधार पर एक आप कर सकते हैं DNA virus ऐसे virus जिनका genetic material DNA है एक आप कर सकते हैं RNA virus जिनका genetic material RNA है जैसे adenovirus जुकाम होता है इससे जुकाम पैदा करता है जैसे hepatitis B इससे liver cirrhosis की problem पैदा होती है जैसे bacteria phase virus इस सारे example जो है वो DNA viruses के हैं double standard DNA यहाँ पर single standard double standard दोनों होता है RNA viruses की बात करें retro virus HIV सबसे common example retro virus का है HIV अन्य दूसरे example RNA viruses के अगर हम लोग ले तो इबोला RNA virus है polio virus RNA virus है यहाँ पर papilloma virus जो है हो human papilloma virus जिससे papilloma की problem होती है DNA virus है हो यहाँ पर polio virus RNA virus है जिसका SARS, MERS, SARS and COVID जो भी आया था COVID-19 वाला यह सारे के सारे RNA viruses है तो genetic material के आधार पर आप इनको दो वर्गों में clear cut divide कर सकते हैं कुछ ऐसे viruses जिसमें DNA होता है कुछ ऐसे viruses है DNA और RNA viruses में जो है वो एक साथ नहीं पाए जाते है ठीक है तो यह जो है वो आपके सामने issue है इसको ऐसे ही याद रखिए आप ठीक है बाकी इनकी वेसे एक बात और याद रखिए कि virus जो है वो किसी भी जीवित कोशिका को संक्रमित कर सकता है virus जो है अलग अलग प्रकार के virus अलग अलग को जैसे बहुत सारे जैसे वाइराइड आपने एक सुना होगा तो वाइराइड केवल पौधों को संक्रमित करता है आपने प्रियाउन सुना होगा केवल जन्तों को संक्रमित करता है लेकिन virus बड़ा ही समदर्शी है कोई भेदभाव नहीं bacteria से लेकर human being तक blue whale तक इसको कोई फरक नहीं पड़ता उस तब को कर सकता है संक्रमित किसी को भी जो इंफेक्ट कर सकता है और उसको बीमार कर सकता है तो virus के बारे वी कुछ खास बाते हैं निर्जीव सजीव के बीच की कड़ी है कोशिका सिधान्त का अपवाद है इसके मुख्यावय जो है capsid जो protein की बनी हुई एक cover होती है जो coronavirus की spike है नो capsid ही है उसकी वो फिर genetic material जो के DNA या RNA होता है इसके अलहार पर viruses को दो वर्ग में divide कर सकते हैं virus को संस्रिसित माध्य में प्रेउशाला में आप generate नहीं कर सकते हैं बहुगुमित नहीं करवा सकते हैं यह सारी बाते जो हो virus के बारे में आपको पता होने सामानने बाते हैं और virus किसी भी जीवित कोशिका को संक्रमित करने की छमता भी रखता है तो जड़ा देखे निम्नखित पर विचार कीजिए जीवान मतलब bacteria fungi virus which of the above can be cultured in artificial synthetic medium वो परियुप्त में से किन्हे कृतिम संसलिसित माध्य में समर्दित किया जा सकता है तो क्या virus को कर सकते हैं कभी नहीं कर सकते हैं अभी तो यही बात कर रहे थे बाकी दोनों जीवित कोशिका हैं चाहे बैक्टिरिया हो चाहे निम्क्री कत्रों पर विचार कीजिए पहला एरिनो वाइरस में एकल स्तंत DNA संजीन या जीनोम जो किसी जीव का टोटल DNA या टोटल RNA होता है उसी को हम जीनोम कहते हैं तो जीवों के संदर में जो जीवित लोग हैं या जिनको आप सजीव कहते हैं तो उनमें जो टोटल सेट आफ DNA होता उसको जीनोम कहते हैं और अगर ऐसे वाइरस के बारे बात कर रहे हैं जिसमें DNA होता ही नहीं है तो उसका टोटल सेट आफ RNA उसका जीनोम होगा जैसे COVID-19 का जीनोम क्या है उसमें तो DNA है ही नहीं तो वहाँ पर टोटल सेट आफ RNA उसका जीनोम होगा है एडिनोवाइरस में एकल तंतु DNA होते हैं जबकि रेट्रो वाइरस में द्वी तंतु DNA संजीन होते हैं क्या लगता है आपको अभी जो चर्चा हमने की थी उसके आधार पर आप क्या निश्कर्च निकालना चाहेंगे एडिनोवाइरस में क्या RNA होता है नहीं रेट्रो वाइरस में क्या DNA होता है नहीं होता है नतीजह हमारे सामने है यह बात तो गलत है कभी-कभी सामान निजुकाम एडिनोवाइरस के करण होता है जबकि AIDS HIV या AIDS एट जो है वो रेट्रो वाइरस के कारण होता ठीक है यह बात तो सही है केवल दो यह आपका आंसर होगा देखा जाए सारे प्रस्ण में कर लिए यह नहीं एक नजर डाली यह फिर से यहाँ पर आंसर हमारा लेमन घास एक प्रस्ण हो गया दूसरा प्रस्ण यह आंसर हमारा यह है तीसरा प्रस्ण डिटेल में चर्चा की इसकी तो क्योंकि जरूत थी इसकी चौथा प्रस्ण बालगाड वन बालगाड टू पाच्वा प्रस्ण प्रिसर कूकर अठा प्रस्ण साथ्वा प्रस्ण आठ्वा प्रस्ण नवा प्रस्ण दसवाँ ग्यारवाँ बारवाँ और तेरवाँ फुल मिलाकर तेरा प्रस्न तो ये थे आपके प्रस्न और उनके सही उत्तर उमीद करता हूँ कि ये लेक्चर आपके लिए उपयोगी हो आप इससे एक सही दिशा प्राप्त कर सकें अपनी तैयारी के संदर में और आपके जो भी संशे रहे हूँ उनको मैं दूर करने में थोड़ा बहुत सफल हुआ होँगा ऐसी उमीद में कर रहा हूँ तो फिर कभी मुलाकात होगी किसी और लेक्चर में शुब कामनाए धन्यवाद